पारकर पैन्स आखिर इतनी सक्सेस्फुल क्यों है? 1880 में जॉर्ज पारकर नाम के एक पैन सेल्समेन को रिलाइज हुआ कि उनके कस्टमर्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पैन का लीक हो जाना इसलिए कई एक्सपेरिमेंट्स के बाद 1888 में उन्होंने पारकर जॉइंटलेस नाम से वर्ल्ड की फर्स्ट लीक फ्री पैन को डिजाइन किया और ये पैन एक इंस्टेंट सक्सेस बन गई वर्ल्ड वर वन में सोल्जर्स पैन को रीफिल करने के लिए इंक बॉटल्स कैरी करते थे जो फ्रीक्वेंटली तूट जाती थी और लीक हो जाती थी इसलिए पारकर ने सॉलिड इंक टैबलेट्स लाँच किये जिनने जरूरत के टाइम पे पानी में मिलाके लिक्वेड इंक में convert किया जा सके इननों ने वर्ल्ड की सबसे पहली अन्डर वार्टर चलने वाली पender, space में चलने वाली पmen, retractable nib वाली पेन और किलिप के साथ आने वाली पेन भी बनाई थी में सारेंडर और यून चार्टर जैसे historical documents को साइन करने के लिए Parker के pens ही use किये गए थे Parker की हर pen की clip का design एक arrow की तरह होता है जो उनके innovative attitude को symbolize करता है और यही innovative attitude उनकी success का राज है